मैं वर्जिना सेंसन आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूं आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार सी रेस्टोरेंट स्टाइल में चिकन कड़ाई तो चलिए इंग्रेडियंट्स देख लेते हैं तो उसके लिए हमने एक किलो चिकन लिया है जो हमने दू के रखावा है छे मिर्चों को हमने चोटा-चोटा काट लिया है यह तक्रीबन चार चमच इसमें हराधनिया है एक बड़ा चमच हमने खुटावा लेसन लिया है और एक बड़ा चमच खुटावा अध्रपी लिया है यह चार टमाटर हैं बड़े साइस के और नाप में तक्रीबन यह आदा क एक चमच सूखा पिसव अधनिये एक चमच पिसव जीर है एक चमच हमने राल मिर्चे ली है और ये दो सावत है इस तरह यह आपकी मर्जी है अगर नहीं डालना बुइदा हम इस को स्किप कर सकते हैं कि है और चमच बोनां खुटा वा जीरा है अदा चमच हल्दी है ये एक चमच दनीया है और बुनां खुटावा और ये और चमच काली मिर्ची है ये कूटिवी मिर्ची है और अदा उतक्यrau गरम अपर क्या है यह अद्रक है जो हम आदा इसमें डालेंगे और अदा गार्णिश के लिए रखेंगे इसको जूलियन कट किया है यह नमक है यह एक चमच हम डालेंगे आप अपने हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं और यह दो चमच कसूरी मेथी है तो चलिए रेस्पी स्टार्ट करते है अभी कड़ाई उपर रखेंगे और फ्लेम को ओन करेंगे और फिर यह हम ऑईल इसमें डालेंगे आदा कपसे थोड़ा सा जैदा ऑईल डालेंगे हम तेज आग पे थोड़ा इसको दरम करेंगे वाई तो अभी हम यह चिकन इसमें आड़ करेंगे एक किलो चिकन है ग्वाल अजानी हम बुनेंगे जब तक भी यह पुरा तलर थेन पार ना कर लाएं यह देखिए बूंगा है कलर तीन हो रहा है इसका जब तक इसको भूनेंगे जब तक इसका इसका कलर बिल्कुल वाइटना हो रहा है अब ही हम इसमें चार से पांच चमच दही डालेंगे अब इसको भूनेंगे प्लेम इसका जैदा ही रखेंगे इसलिए के जल्दी जल्दी पारिंगे इसमें फुष्प हो जाए अब ही हम इसमें लालेंगे यह लेसन है एक बड़ा चमच कुटावा है यह अध्रक है एक बड़ा चमच कुटावा कुटावा है नवड़ा है यह लाया थावा है जुटावा है यह अध्रक है यह झालेंगे ध। अब हम पांच मिलिट के लिए ड़कन देगे इसको पका लेंगे ताके दही का पानी भी खुश्कोच जाए जाए और चिकन जो है वो बल जाए चलिए अब धकन हटाते हैं पांच मिन्ट हो चुके हैं यह देखें हमारा चिकन कट्डी मुल बिल गया है अब हम इसके टमाटल रैट करेंगे और यह टमाटल आदा किलो हैं इनको मैंने ग्रेट कर लिया था आप इसको चिलके उतार के साबत भी डाल सकते हैं चॉप करके मैंने इसके चिलके उतार के इसको ब्रेट करके रखा था इस सेच पर अभी हम इसमें एक चमच नमक दाल देंगे एक चमच नमक है नमक दालके और हम इसको भी पांच बिनक के लिए घाख देगें तके टमाटल अच्छे तरीके से गल जाएं यह देखिए पांच बंट हो जुके हैं लेकिन अभी तक पानी इसका कुछ नहीं हुआ तमाटल का पानी तो इसलिए हम पांच से चे मिनट और इसको बगां देखिए अभी तक्रीबन पानी इसका कुछ पोल जुका है लेकिन इतना सा हमें चाहिए क्योंकि अभी हम इसमें मसाले आड़ करेंगे तो इतना सा मॉस्चराइजर हमें इसमें चाहिए अभी हम मसाले डालेंगे इसमें तो सबसे पहले यह हमने एक चमच पुटीवी मिर्च और एक चमच पिसीवी लाल मिर्च ली है और दो साबत लाल मिर्ची यह हम इसमें डालेंगे यह आदा चमच गरम मसाला है और आदा छोटा चमच काली मिर्ची है यह दालेंगे यह पिसावा सूखा धनिया है और यह पिसावा जीरा है आदा चमच खल्दी एक छोटा चमच भुना कुटावा जीरा यह एक चमच भुना कुटावा धनिया अभी हम इस को भुन देंगे मसाले को भुन्स करेंगे इतना जबर्दस कलर लग रहा है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रहे हैं अभी बूनते वे हमें तक्रीबन पांच मिनट हो गए हैं अब हम इसमें हरी मिर्ची डालेंगे यह जो हमने 3 बीच में से कट करके रखी थी और यह मिर्ची हमने तीन से चार इस तरह कटिंग करके रखी हैं यह हम इसमें आने हैं कि अच्छी हम अधरक इसमें डालेंगे जो हमने जूडीन कटिंगे अभी हम दो से तीन चमच दही और इसमें आट करेंगे अच्छी हम एक हैं कि और जबादस कड़ने फस्ते लिए ख में हैं जबहरा रहा बहुत हैं एक एक लिए सबस्द्द्रश है उत्ता डालिए इससका अब जाएब करेंगे नहीं वह मिर्शनुट्रेंट हैं बड़ाई क्यार है अब हम इसमें दो बड़े चमच मेती उसको थोड़ा सा हाथ में ग्रेट करके डालेंगे और ये हमने एक लीमू लिया था जो हम उसका रस में तो बने एक लीमू का अगर आपका थोड़ा अच्छा वाला लीमू हो तो आप आदा राने ये सिरफ आदा चमच रस होना जाएंगे अब इसको मेट करेंगे कड़ाई के आद में अब थोड़ा जनिया डालें इसको सिरफ दो मिनट इसको हल्की आद पे रखेंगे और पूरी कड़ाई को हमने फुल आद के पे पताया है अभी लास्ट में हमने कम किया है तो अभी दम बली आद पे रखा है हमने सिरफ दो मिनट दो मिनट के बाद फिर मिल जाएं चलिए जी दो मिनट हो चुकी है हमारी जबदसी लाजवाब चिकन कड़ाई त्यार है बिल्कुल रेस्टराण जैसी तो अभी हम इसको फ्लेम को बंद करेंगे और इसको अभी हम डिश आउट करते हैं कड़ाई बिल्कुल त्यार है अब हम इसको गार्मिश करेंगे हम भुपाई लाजखिछ त्यार है व्राण साथ तया जी हम करेंगे त्यार प्लेम्र बंद साथ नोग करें तो त्यार है हम नहीं हम इस ओक्र प्लेम्र उर प्लेम्र उम्रूण वर क्रेंगे इसी अद्रक कटकर करें लेजिए हमारी चिकन कड़ाई त्यार है पिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी है और यह सारी चीज आपके घर में मौझूद होती हैं सिरफ आपको चिकन दाना पड़ेगा तो यह जबर दस्ता आप रेस्टोरेंट का मज़ा घर पर ही ले सकते हैं तो आपकी कैसी बनी है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो बैल आइकोन का बटन है उसको जरूर दबाएं ताके हर आने वाली वीडियो आप तक पहुन सकी है थैंक यू मुलत दूर के थैंक निचल करें टो आने वीडियोग वीडियो आने विर वीडियो 517 क्ते हैं